मेरे प्यारे दोस्तों, क्या आप भी चाहते हैं कि आपके घर में भी marigold के जो फूल होते हैं वो बहुत ही बड़े-बड़े बिग साइज के खिले? तो आप भी आज मेरे साथ तैयार हो जाइए। मैं आज आपके साथ शेयर करूँगा इसकी मिट्टी किस तरह से होनी चाहिए। नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सबका फिर से हमारी organic green garden channel पर और आप बने हुए हैं मेरे साथ यूट्यूब चैनल पर। साथ में उम्मीद रखता हूं कि आप भी स्वस्थ होंगे, हेल्दी होंगे। दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी सॉइल बताने वाला हूं जो कि नर्सरी वाले लोग यूज करते हैं। आप अक्सर देखते होंगे नर्सरी वाले जो फूल लगाए जाते हैं उसमें बहुत ही बड़े-बड़े साइज के फूल आते हैं। तो इसकी मिट्टी किस तरह से होनी चाहिए आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा। ये आप देख सकते हैं उसकी मिट्टी मैंने ऑलरेडी बना रखी है एक, एक सभी गमले में। और ये आप देख सकते हैं पिछले ही साल जो मैंने marigold के पौधे लगाए थे वही गमले हैं, आप ये देख सकते हैं। और कलियाँ आप देख सकते हैं कितनी ही बड़े-बड़े साइज के और बहुत सारी बडिंग भी अभी आई हुई है। और ये पिछले साल की वीडियो है जो कि आप ये देख सकते हैं, बहुत ही बड़े-बड़े साइज के खिले थे। अगर आप इस तरह से चाहते हैं कि मेरे घर पे खिले तो आप इस वीडियो पे बने रहें। पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला हूं कि इसकी सॉइल पे आप किस तरह की खाद यूज कर सकते हैं और किस तरह से सॉइल बना सकते हैं। जो कि नर्सरी में जिस तरह से फूल खिले होते हैं, बहुत ही कलियाँ लगी होती है, बहुत ही बड़े-बड़े बर्ड भी आते हैं, जो कि ये आप देख सकते हैं छोटे पोट में और बहुत सारी कलियाँ लगती है। तो आप भी तैयार हो जाइए। आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़बरदस्त सॉइल आज आपके साथ शेयर करूंगा जिसका आप यूज करके आप अपने घर पे बहुत ही अच्छी तरह से marigold के पौधे को ग्रो कर पाएंगे। उसमें बहुत सारे बडिंग भी आएंगे और बड़े साइज के भी आएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो चलिए ये मिट्टी किस तरह से हमने बनाई है आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा, क्योंकि ये आप देख सकते हैं खाली गमले है। तो एक गमले की मिट्टी मैं आज आपके साथ बना के दिखा दूंगा कि किस तरह से इसकी मिट्टी आप बना सकते हैं। सबसे पहले तो हम अपने गार्डन की मिट्टी लेते हैं, नॉर्मल मिट्टी जो होती है वो मिट्टी हम लेंगे। और ये आप देख सकते हैं बहुत सारे आ, खाद है, कुछ रेत है। आ, ये आप देख सकते हैं मिट्टी है नॉर्मल जो हम अपने आ, नर्सरी से उठाते हैं वो मिट्टी है, छान करके मैंने रखी है। और एक हिस्से ये आप देख सकते हैं रेत, बजरी है, बालू, सैंड हम कह सकते हैं। और ये है हमारे पास वर्मी कंपोस्ट। चाहें तो आप इसके जगह पे गोबर की खाद भी यूज कर सकते हैं, बट वर्मी कंपोस्ट बहुत ही ज़बरदस्त होती है। और ये आप देख सकते हैं लीफ खाद जो कि पत्तों की खाद है, ऑलरेडी मैंने आपके साथ इसकी वीडियो शेयर कर रखी है। और यह है नीम खली जो कि मिट्टी में हमें देनी होती है। और ये है हमारे पास सरसों खली का, ये है सरसों खली का पाउडर हमने बना ली है। तो इस तरह से पाउडर आपको बनानी होती है। और एक हिस्से हम कोकोपीट लेंगे। ये आप देख सकते हैं कोकोपीट अधिक हमें नहीं लेनी है, मात्र 10% आप ले लेनी है ताकि मिट्टी भी भुरभुरी हो जाएगी और मिट्टी के अंदर में नमी को ये बनाती है। और ये है बोन मील जो कि कैल्शियम और फास्फोरस की एक अच्छी सोर्स है। ये एक ऑर्गेनिक मैटर भी है तो इसे भी आप दे सकते हैं। वेल, दोस्तों अब इसे अच्छी तरह से हम मिक्सअप बना लेंगे। और दोस्तों जब भी आप गमले की एक गमले की सोइल जब आप बनाते हैं तो आप उस पर 40 परसेंट आप अपने नॉर्मल गार्डन की सोइल देनी है, मतलब नॉर्मल मिट्टी लेनी है और 40 परसेंट आपको खाद ले लेनी है और उस पर आप 20 परसेंट रेत मिला दें। तीनों का कॉम्बिनेशन जब आप, आप करेंगे तो आपकी मिट्टी जो होगी बहुत ही पोरस बनेगी, वेल ड्रेन बनेगी, जिससे कि जब आप एक्स्ट्रा पानी भी देंगे तो वो पानी जल्दी गमले में रुकती नहीं है, वो फ़ौरन ड्रेनेज होल के माध्यम से वो पानी निकल जाती है। साथ में ये जो खाद मैंने बताई है एडिशनल खाद, ये आपको मिलानी है। और इस तरह से जब हम मिट्टी मिक्सअप करेंगे तो इसे आप लगभग एक दिन या फिर 24 घंटे आप शेड एरिया में छोड़ दे बना करके, जिससे कि मिट्टी के अंदर में जो भी खाद जो हमने अभी मिक्सअप करी है उसकी हीट जो होगी वो निकल आएगी। और ये आप देख सकते हैं ये हम फंगिसाइड हमने मिलाई है, साफ फंगिसाइड जो भी हो आपके पास आप उसे मिला लें, ताकि मिट्टी के अंदर में जो फंगस एक्टिव होती है वो जल्दी नहीं होगी और बहुत सारे कीट भी इससे दूर रहते हैं। तो चलिए ये सोयल हम अभी छोड़ते हैं, 24 घंटे के बाद मिल रहे हैं दोस्तों। तो ये आप देख सकते हैं मिट्टी हमारी ऑलरेडी बन चुकी है और आज मैं इस मिट्टी को फिल करने वाला हूँ गमले में। और आप देखेंगे कि पौधे को भी हम आज किस तरह से शिफ्ट करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं बिल्कुल 24 घंटे के बाद हम मिल रहे हैं दोस्तों। चलिए अब हम गमले में फिल करते हैं। फिल करने के लिए गमले की ड्रेनेज होल को आप किसी ठीकरी, कंकड़ या फिर कोको कोयर्स के मदद से बंद कर दें। ये आप देख सकते हैं गमले में आपकी होल होना बहुत ही ज़रूरी है। इससे पौधे की ग्रोथ अच्छी होगी और रूट डेवलपमेंट जो होती है, रूट की जो डेवलप होती है वो अच्छी तरह से होगी। अगर मिट्टी के अंदर में पानी रुकेगी तो वो सही तरीके से रूट डेवलप नहीं होगी, रूट की फैलाव नहीं होगी, तो पौधे के ऊपर से ग्रोथ भी नहीं हो पाएगी। चलिए ये मिट्टी इस तरह से हमने फिल करी है और मिट्टी को ध्यान रहे आपको इस तरह से प्रेस नहीं करनी है, मिट्टी को दबानी नहीं है। इस तरह से ऊपर से हल्की सी डीप बना लेंगे। और ये आप देख सकते हैं मैंने नर्सरी आ, आ, हम आ, नर्सरी आए हुए हैं और ये आप देख सकते हैं छोटे-छोटे पौधे marigold के हैं जो कि हाइब्रिड है और ये इनका की वैरायटी है African marigold F one variety का ऑरेंज आपने देखी है। और ये आ, आ, प्लांट जो है ये छोटे ड्वार्फ साइज़ की होती है, प्लांट आपके बहुत बड़े नहीं होंगे, लगभग एक डेढ़ से दो फीट ही होंगे और इसमें फूल जो खिलते हैं वो बहुत ही बड़े साइज़ की होती है। अगर सही खाद और सही मिट्टी आप बना पाएंगे तो आपके पौधे की ग्रोथ बहुत ज़बरदस्त होगी और फ्लावरिंग भी बहुत ही बढ़िया होंगे। तो यह आप देख सकते हैं हमने अभी लगभग आठ पौधे परचेस हमने करी है इस नर्सरी से और आप यह देख सकते हैं सभी के अलग अलग मैंने पैकिंग कर रखी है। और चलिए मैं आप इसे लगा के आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से आप लगा सकते हैं। आप ये देख सकते हैं एफ वन की गोल्ड स्मिथ है ये और गोल्डन कलर की है ये आप देख सकते हैं।
और ये आप देख सकते हैं। चलिए अब मैं इसे निकाल के एक एक करके मैं प्लांटेशन करने वाला हूँ अपने गमले में। दोस्तों ये है अफ्रीकन गोल्ड स्मिथ, जो कि बड़े साइज़ के होते हैं। फ्लावरिंग जो होगी वो बड़े साइज़ की होती है, पौधे इसके ज़्यादा बड़े नहीं होते हैं। लगाने से पहले आप ये देख सकते हैं लगभग दो इंच मिट्टी में डिप करनी है। यहाँ से आप देख सकते हैं ज़्यादा आपको मिट्टी को प्रेस नहीं करनी, हल्के से इस तरह से प्रेस करके आप इस तरह से स्टेबल करके अब अब इसे हम ऊपर से वाटरिंग करेंगे और इसे लगभग दो दिन आपको शेड में रखनी है। उसके बाद आप इसे फुल डे के धूप में रख सकते हैं। धूप की इसकी अच्छी रिक्वायरमेंट होती है, लगभग दिन के पाँच से छः घंटे धूप देंगे तो इस पौधे की ग्रोथ अच्छी होती है और फ्लावरिंग जो होती है वो बड़े साइज़ की खिल के आएंगे। इस तरह से आप हिला लें ताकि एयर पॉकेट बाहर निकल आएगी, दबानी नहीं है। चलिए अब हम वाटरिंग कर लेते हैं। वाटरिंग करते समय आपको ध्यान रखनी है इस तरह से सावर से आपको देनी है, अधिक प्रेस नहीं करनी है ताकि मिट्टी जो है बाहर निकल आएगी और पौधे भी डैमेज हो सकते हैं। इसलिए बहुत ही ध्यान से आपको वाटरिंग इस तरह से करनी है। तो चलिए दोस्तों ये हमारे प्लांट शिफ्ट हो गए और आपने भी देखे होंगे कि किस तरह की हमारी सॉइल है। तो चलिए अब इन गमलों में भी आज मैं पौधे को लगा दूंगा। चलिए इस तरह से सभी मैं शिफ्ट कर दूंगा। तो आप भी अगर आप चाहते हैं तो अभी आप नर्सरी से इसकी प्लांट को ला सकते हैं, अभी भी समय बचा हुआ है और आज है दस नवंबर, तो अभी से आप लगा सकते हैं। इस वैसे marigold के पौधे जो होते हैं वो है अक्टूबर से लगना स्टार्ट हो जाता है, अगस्त और अक्टूबर से लगाना स्टार्ट लोग कर देते हैं। और इस तरह से चलिए ये हाइब्रिड वाली है जो कि प्लांट हमारे काफ़ी अच्छी भूसी भी बनेगी। भूसी बनने के लिए एक प्रोसेस है, उससे आपको करनी होगी। ऊपर की सिरा से हमें पिंच करनी होती है जिससे कि वो काफ़ी घनी और भूसी हो जाती है और बहुत सारे फ्लावरिंग इस तरह से हमें मिलते हैं। तो चलिए ये पौधे हमने शिफ्ट कर ली है और इस तरह से अच्छी तरह से हमें वाटरिंग करके इसे लगभग एक से दो दिन शेड एरिया में हमें रख कर रख देनी है। उसके बाद हम इसे फुल डे के धूप में रख देंगे। उसके बाद प्रॉपर रूप से हमें इसे इसके मिट्टी में नमी को हमें बना के रखनी है ताकि पौधे की ग्रोथ अच्छी हो सके। वाटरिंग पे पूरे अच्छी तरह से ख्याल रखें। तो ओके दोस्तों, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर अगर आप नए होंगे तो चैनल को भी कर लीजिएगा।